फिर वो आप पर हंसेंगे, फिर वो आपसे लड़ेंगे अपने आप को सही दिखाने के लिए, आपसे बेहतर दिखाने के लिए। लेकिन यह पूरी जिम्मेवारी आपकी बनती है कि आप अपने आप को सही प्रूफ करो और अपने आप को ऐसा सक्सेस पर्सन दिखा पाओ उसके सामने। और फिर अगर आपने ऐसा कर दिया अपने मेहनत के बलबूते पर, तो फिर आप जीत जाएंगे। ये कहना है किसका? बापू का, यानी महात्मा गांधी का। क्लास को स्टार्ट करूंगा इसी के साथ और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम का जो मॉक टेस्ट है, आप सभी हमारे एप्लीकेशन success key98 को डाउनलोड करने के बाद आप वहां पर जाकर दे सकते हैं। अगर वहां से तीन सौ उनचास वाला पैकेज बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ, यानी एक साल तक आपको हर एक एग्जाम का 20-20, 25-25 सेट दिया जाएगा, ताकि आप एग्जाम से पहले अपने आप को जज कर पाओ कि आप स्कोर कर कितना पा रहे हैं। और आज कवर करेंगे हम सभी 26 फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य के साथ। और एक बात, आज आप सभी का क्लास नहीं होगा क्योंकि कल के मैंने सारे क्लास में बता दिया था कि आज मैं बाहर जा रहा हूं, तो आज आपका क्लास नहीं होगा। लेकिन शाम को 4 बजे बहुत लाजवाब वीडियो आप सभी को मिलने वाला है। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और पहला प्रश्न है, गो एयर के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, ये आप सभी को बताना है। तो गो एयर के सीईओ के रूप में जिसे नियुक्त किया गया है उनका नाम है आपका विनय दुबे, ऑप्शन नंबर आपका सी। आपको जो फोटो में दिखाई दे रहे हैं यही है आपके विनय दुबे, जिनको गो, गो एयर का सीईओ बना दिया गया है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, कर्नाटका के उप मुख्यमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? Who has been elected as a deputy chief minister of Karnataka? अभी कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो आप सभी को पता है येदियुरप्पा साहब है। राज्यपाल कौन है? वजुभाई वाला। और कैपिटल तो वो है आपका बेंगलुरु। लेकिन अगर बात करें अभी कर्नाटका के उप मुख्यमंत्री के रूप में किसे चुना गया है, तो उनका नाम क्या है? लक्ष्मण सावदी, ऑप्शन नंबर आपका डी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किसने जनसंख्या नीतियों और प्रजनन स्वास्थ्य में अपने काम के लिए डैन डेविड पुरस्कार जीता है? यह आपको बताना है।
यानी जनसंख्या जनसंख्या नीतियों और प्रजनन स्वास्थ्य में अपने अच्छे काम के लिए ना डेन डेविड पुरस्कार जीतने वाली महिला का नाम है आपका गीता सेन, ऑप्शन नंबर आपका डी। और जो फोटो में जो महिला दिखाई दे रही है इन्हीं को यह पुरस्कार दिया गया है। क्वेश्चन याद रखना, एग्जाम में 110% किसी ना किसी शिफ्ट में बनेगा, लिख कर लेना, क्योंकि डैन डेविड प्राइज बहुत इंपॉर्टेंट पुरस्कार है एक। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, इंडियन अचीवर अवार्ड समारोह में सर्वश्रेष्ठ ज्योतिषी का पुरस्कार किसने जीता है, ये आपको बताना है। बेस्ट एस्ट्रोलॉजर का पुरस्कार किसने जीता है इंडियन अचीवर अवार्ड सेरेमनी में, और उनका नाम क्या है, ये कौन है? इनका नाम है आपका डॉक्टर सोहिनी शास्त्री, ऑप्शन नंबर आपका बी, कलकत्ता की रहने वाली है। ठीक है, best astrologer of the year का जो टैग गया है, जो ये पुरस्कार गया है, वो किसके खाते में गया है? तो डॉक्टर सोहिनी शास्त्री के खाते में। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, केंद्र प्रशासनिक न्यायाधिकरण 2020 के अखिल भारतीय सम्मेलन की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? Which city will host the All Indian Conference of Central Administrative Tribunal 2020? और ये करने वाला है आपका ऑप्शन नंबर डी, नई दिल्ली में इसका होस्ट जो है, आयोजन जो है वो होने वाला है। और नई दिल्ली के सीएम कौन है? अरविंद केजरीवाल। राज्यपाल कौन है? तो सभी को पता है अनिल बैजाल। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, वर्ष 2019 और 20 के लिए प्रतिष्ठित टाटा इनोवेशन फेलोशिप से किसे सम्मानित किया गया है? यानी prestigious Tata innovation fellowship award जो है 19 और 20 का किसे दिया गया है, ये आपको बताना है। और ये दिया गया है आपका रितु त्रिवेदी को, ऑप्शन नंबर आपका सी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, मुश्किल संवाद 2020 का पांचवा संस्करण किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? The fifth edition of the difficult dialogue 2020 will be held in which state? और ये होने वाला है आपका गोवा में, ऑप्शन नंबर आपका डी। गोवा के सीएम प्रमोद सावंत, राज्यपाल कौन है? सत्यपाल मलिक, और रा-, राजधानी तो वो है आपका पानाजी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, फोर्ब्स द्वारा भारत के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति के रूप में किसे नामित किया गया है, उनका नाम बताना है। आप सभी को पता है फोर्ब्स जो है वो मैगजीन है, अलग-अलग कैटेगरी में जो है वो रैंकिंग देते रहती है। तो इंडिया में सबसे अमीर व्यक्ति का खिताब जो गया है वो गया है मुकेश अंबानी के नाम पर। लेकिन यहां पर क्वेश्चन में पूछा है आप सभी से कि दूसरे स्थान पर कौन है, तो दूसरे स्थान पर है आपका राधा किशन दामनी, ऑप्शन नंबर आपका बी। और पहले पर तो वो आपके रिलायंस इंडस्ट्री के मालिक, सभी को पता है बिना किसी डाउट का, मुकेश अंबानी।
अगला प्रश्न हमारे सामने, आई I double S data के अनुसार कौन सा देश दुनिया का सबसे बड़ा रक्षा क्षेत्र बन गया है, यह आपको बताना है। क्वेश्चन बोल रहा है कि वर्ल्ड में वो सबसे पहला देश कौन है जो डिफेंस के ऊपर, रक्षा के ऊपर सबसे ज्यादा खर्चा करता है, डिफेंस स्पेंडर। तो वो देश है आपका अमेरिका। भैया इंडिया कितने नंबर पर है? तो इंडिया है आपका 5 नंबर पर, जो रक्षा के ऊपर सबसे ज्यादा खर्चा करता है। लेकिन पहले कौन है? वो है आपका अमेरिका। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने, सोनम शेरपा जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वह एक प्रसिद्ध क्या थी, ये आपको बताना है। और ये एक गिटारिस्ट थे, यानी ये गिटार बजाते थे, ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, आप देख भी पा रहे होंगे हाथ में क्या है, गिटार है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, कौन सा राज्य राज्य में खेलों को बढ़ावा देने और युवाओं को खेल में उत्कृष्टता के लिए प्रोत्साहित करने के लिए नगद पुरस्कार देगा? और वो राज्य है आपका हरियाणा। आप सभी को पता है हरियाणा से बहुत सारे खिलाड़ी निकलते हैं, एथलीट्स वगैरह, तो वहां की सरकार ने अवार्ड रखा है ताकि वहां से और भी युवा जो हैं वो खेल में भाग ले सके और हरियाणा का नाम हो सके। तो ऐसा करने वाला कौन सा राज्य है? तो वो है आपका हरियाणा। आप सभी को कमेंट कर कर यह बताना है हरियाणा के मुख्यमंत्री का नाम क्या है, सीएम, कैपिटल क्या है और वहां के राज्यपाल यानी गवर्नर का नाम क्या है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है। ठीक है, तो ये थे आपकी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 26 फरवरी का। इसका पूरा PDF इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पड़ा हुआ है, तो जाकर आप सभी डाउनलोड कर लीजिएगा। सो मेरे जितने भी भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो आज का, और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए, और एक बात, आप सभी ना इस क्लास के टाइमिंग को याद रखना ताकि आपका क्लास जो है वो बिल्कुल भी आप सभी का मिस ना हो। आप सभी को मैंने कल के ही क्लास में बता दिया था कि आज आपका कोई भी क्लास नहीं होगा, तो आप सभी बिल्कुल भी इंतजार मत करना। तो आज आपका नहीं होगा, लेकिन हाँ परसों से आपको हर एक क्लास मिलने वाला है, यानी कि बृहस्पतिवार से। और हाँ, बहुत जन अभी फिलहाल में कमेंट्स कर रहे थे कि भैया स्टैटिक जीके का जो है वो प्लेलिस्ट आप बना दीजिए। तो मैंने स्टैटिक जीके जितने भी आपके सामने ये क्लास दिख रहा है ना, हर एक क्लास का प्लेलिस्ट आपको मैंने बना दिया है। जैसे ही चैनल पर एंटर करेंगे ना तो आप देखेंगे कि रेलवे, एसएससी और ग्रुप डी को बोलकर एक प्लेलिस्ट बनाया गया। उस प्लेलिस्ट के अंदर हर एक चीज का प्लेलिस्ट मैंने जो है वो बना दिया है। तो आप हर एक क्लास वहां पर आपको line by line A to Z जो है वो मिल जाएगा। इस चीज को लेकर आप बिल्कुल बेफिक्र रहो कि आपको अलग से जो चैप्टर है, जो वीडियो है, खोजने की जरूरत है। तो प्लेलिस्ट हर एक चीज का मैंने आप सभी को बनाकर वहां पर डाल दिया है, आप सभी भी चेक कर सकते हैं। और अभी तो मैं कोई क्लास लाने से पहले अभी लाइव स्ट्रीम भी लगा दे रहा हूं ताकि आप देख पाओ कि आज कौन-कौन सा क्लास होगा, ठीक है ना।